हेलो एवरिवन वेल्कम एवरिवन नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका आज नए चैप्टर में इस शांदार कहानी सीरीज में जिसका नाम है कहानी संसंतावन से सहतालिस तक में दोस्तों इस सीरीज में हम लोग आपको बता रहें कि वह कौन-कौन सी मुख्य घटनाए थी जिसकी वज़े से भारत किया जादी हुई साथ में मैं सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने इसके पहले चैपकर्स नहीं देखे हैं तो प्लीज आप सबसे पहले उनको देखिए ता आपको कंटिनुएशन में चीज़े समझ में आएगी और स सबसे पहले उसके भी पहले मैं चाहूंगा कि आप मैं सबस्क्राइब करिए बैल आकन दबा दिजे ताकि आपको अगले वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलती जाएए तो आएए शुरू करते हैं कहानी संसंतावन से 47 तक में प्रिफिस्टोरियन प्रकाश दुबे ओके तो प्रकाश ये बताईए कि पिशली स्टोरी में हमने देखा कि दाधी जी का भी धीरे-धीरे इंडिया आना हो रहा है और डिवाइड और रूल पॉल्सी कैसे बिटिशर्स ने अपनाई मुस्लीम लीग का फॉर्मिशन हुआ अब क्या हो रहा है इस समय अब देश में क्या उनकी घटना है और साथ में चल रहे हैं तो अब है जो आपन लोग पीरेड विट हैं हम लोग 1913 बाद-देरा के बात की पिरेड में हैं और इस समय समांतर ग्रूप में बहुत सारी पीरेड चल रहे हैं अपसे पहले मैं आना जो है वह काउंसिल में कुछ बैठ रहे हैं कुछ बस वकालात कर रहा है और अब इस समय जो नैशनल मुव्मेंट की अगर तरफ से लेखा जाए तो इसमें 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 सामने आती है यूरोप से यूरोप में क्या होता है कि जो बहुत सारे जैसे भीका जी काम्या हो गई यह लोग अब यूरोप में इस्टैब्लिश्ट हो गए थे और वहां से रेविशन की तैयारी कर रहे थे यहां पर इंटर्नेशनल करते एक कम्यूल्टी वो बनती है वहां पर जाकि पहला यह जो भारत का जो एक आइडेंटिटी दिलवाती है बाइए फ्लॉरिंग दा ने गर्मनी जो है वो बिटेन की अगेस्ट के बिया और यहां पर इंडेंटिश्न करते हैं कि वगयू से जर्मने से यह लोग एक सपर्ट करते हैं इसको जो बरुष कर देड़ा है वहां पर यहां पर इंडिया में जो बहुत बड़ा नाम रहता है बड़ा जब चलता है उसी तरह यह जो खबर होती है यह लीक हो जाती है और बिटिश गवर्मेंट भी पूरा जो जखीरा होता है हतियार का इसको फीज कर लेती है और बागा जाती अब भागते फिर रहे हैं दूसरे तरफ क्या होता है अमेरिका से एक यहां पर बहुत बड़ा नाम लेते हैं हम लोग लाला हर्दियाल का वो अमेरिका में बैठे हुई प्लैन करते हैं कि हम लोग एक गदर रेविलिशन करेंगे वो वहाँ पे थूरू देयर निउस्पेपर और पार्टी इंदुस्ता करेंगे 1915 की 21 फरवरी को अभी पूरा प्लैन कर रहें अब धीरे धीरे इंडिया में आने चालो करती है दो दो लोग करके बिकॉस को सख विथा कि ऐसा होगा इसी बीस एक बहुत बढ़ी घटना होती है को मारू इंसेंट होता है जो इस डिवोल्ट को बहुत ज्यादा क्ल जो इस शिप में जो लोग होते हैं मेली वैसे जो काम धूलने जा रहा है वेंकुल्वर्ट पहुझते हैं तो जो इनको इस उतरने नहीं देती है क्योंकि ब्रिटिश कहीं नहीं उससमें इनके ऊपर सांद केरिडा गवर्मेंट की उपर तो अब यहां पी यह देखा जाता है कि गवर्मेंट होती है इंको रखती है और यह लोग दो तीन महीं लिए वहीं पर जो पोर्ट में शिप में रहते हैं कुछ दिता ही इनको रखता है कि आप आने देंगे बट पिर इनको वजब वापस दोटा दिया जाता है इसको किसी तरीके से एंट्री नहीं दी जाती है जी जिप है इसमें रहे है तो यह बापस धेल जाता है पनजाब के तरफ डाव जाने के लिए स treffen की तरफ जाने के लिए लूग बोलते के हम नहीं जाएंगे हम हम् लोग कैनेडा जाना है अपनी रोजी रोटिक लिए तो यहां पे फाइरिंग हो जाती है और बाइस लोग की हत्या कर देते हैं पुलिस वाले इससे जो गदर मुमिंट था इसको बहुत ज्यादा इसको एक कुछ मिलता है और इसका नाम सा गदर वो शुरू होने से पहले ही खतम हो जाता है और जब एक रिवोल्ट जो लीडर्लेस हो गया उसके बाद यह कुछ रही करते हैं और यह जो बहुत बड़ा रिवोल्ट करने के प्लैनिंग थी यह वहां पे प्लैनिंग धरी रह जाती है तो ठीक ही यह तो हो गया रिवालुशनरी एक्टिविटीज खासकर जो चल रही थी ऐसा लग रहा है भारत में ऐसी कोई अक्टिविटी नहीं चल रही थी अंदर भारत में तो कॉंग्रेस के लीडर है खासकर एक्स्ट्रमिस्ट इनका क्या रोल है अभी इस सब्सक्राइब जैसा कि एक लॉलीपॉप दे गया था बिटिश गवर्मेंट के द्व और यहां पर अब जो एक बहुत बड़ी जो लीडर थी एंडिया में और इंडियन पॉलिटिक्स अब यह लोग मिलके डिसाइड करते हैं कि क्यों ना हम लोग एक नया मूवमेंट लॉंच के लिए उसका नाम रहा है होम रूल मूवमेंट यह कहां से था कि जो जो एनी बे हम लोग यह मूवमेंट करें हैं बट कहीं ने कहीं लोग की सहमती नी बनता ही और इंडियों ने से थैख हिया कि हम अब यह भी अब कहीं ने कहीं 1915 के आसपार जो कॉंग्रिस थी वो भी समझ रही थी हमको भी एक्स्रमिस्ट को जो लीडर है उनको वापक लेना पड़ेग ना रहते हुए अब यह पूरी और इसका एक रिजन यह भी है कि जो बड़े जो लीडर थी जो मॉडरेट्स के बड़े लीडर से उनकी भी अब डेथ होने लग लगी ती कुछ-कुछ लीडर थी तो इसके करण्ट से जो ठीलक जी है उनको वापस लिया गया और बोला कि अ है रहाल अप्रेल 1916 में तीलक जी के द्वारा होम रूल चालू हुआ और इए बेशन जी का सब्टेंबर 1916 में यह मुवमेंट चालू होता है इसी वीच क्या होता है कि अब कॉंग्रेस को भी जीख रहा था कि हम लोग कुछ कर ने रहे हैं और बिटिश गवर्मेंट हम लो जैसा कि हम लोग हम लोग के बड़े बुदुद्ध होते रखी दो जब चोटे बच्चे लड़ रहा हूं तो बड़ों को नहीं पड़ना थी बड़ों को नहीं पड़ेंगे हम साथ साथ खड़े हो अब के लिए ठीक है फिर यह लोग इसी बीच प्लैन करते हैं कि जो हूं अब जो प्लैन चल रहा है यहां पी मुश्लिलीक को भी साथ से नहीं तो 1916 में Congress और मुश्लिलीक के सेशन होता है 1916 के दिसंबर में यह होता है लगनाव में और यहां पर एक लगनाव पैक्ट किया जाता है जहां पर मुश्लिमीमी और Congress दोनों मिल के बोलती है और हम लोग जो होम रूल है उसको हम लोग पुरी तरीके से पुश्च करेंगे और फिर इसी से जो होम रूल जो अभी तक छोटे-चोटे एरिया में चल रहा था पिलर के दुवारा और एनी बेसिंट का यह बड़ा एक प्रूप ले लेती है अब धीर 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 यह मूवमेंट चलने प्रूप लाज़ रहा था कि हाँ अब वापस से कॉंग्रेस अपने आपको ला रही है और फिर से वही हुआ जो कैरेट और स्टिक की पॉस्टी चल रही थी गवर्मेंट की जो क्या बोलते हैं बृटिश गवर्मेंट की इस बार है लो ने यह बोल दिया नीसों से सत्त्रा कि हम लोग एक नया एक दाने वाले हैं और हम लोग अब भारत का इस प्रिजन्टेटिव और बढ़ाएंगे और यहां पर जो जो यहां पर इसे वाइसिरा थे उन्होंने अपने मगवर्मक के जोटे आसूब बाहे और उन्होंने बोला कि हम लोग अभी वार लड़ रहे है प्लीज हम लोग को यहां से इस सोलजर्स भी चाहिए तो यहां पर हमाया जो बहुत सा जो नीडर्स थे उसमें से कहीं ने कि गांधी जी भी आते हैं उन्होंने जो बढ़ चड़के जो यहां के लोगों को था उनको पर्सूइट या बिपिश आपनी के लिए और वहां पर उनको मरने के लिए वापस से छोड़ दिया था तो अब जब यहां पर जो एक तिर्फ एक एनॉस्मेंट हुए कि हम लोग नया एक लाने वाले उसी को देखते हुए जो मॉडरेट्स थे जो कॉंगरेस थी उन्होंने बोला कि अब हम लोग तो यह जो कंट्यूनिंग नहीं करना चाहिए अब सबको लगा कि यार अभी तो आपने चालू किया था और यह और फिर से कहीं कि कॉंगरेस इंकी जूटी बातों में पड़ गई और इन्होंने जो मुव्मेंट सा उसको रोखने की बात से फिर अब फिर तिलक जी ने बोला कि चलो तुमनों मत करो मैं करू तो तिलक जी उस समय वैलेंटाइन चिरोल करके एक बुक आई थी एक राइटर की बुक आई थी उसमें हिंदू जो देवी देशता के बारे में कुछ ने अनाफशान दिलिया था तो तिलक जी को अब किसी केस में फसा के इनको यूरोप बुला लिया जाता है और तिलक जी लोगों को लग रहा था कि अब यहां पर देखा जाए तो दो तीन मुवमेंट लगा था ठंडे पड़ गए जो चाहे गदर मुवमेंट हो चाहे वह होम रूल का मुवमेंट हो जैसा कि आपने बताया कि गांधी जी का भी मॉल्मेंट चालू हो गया कॉंग्रेस में अधिकतर लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन है बहुत ही ब्रीफ में बताईए गांधी जी का अभी क्या रोल है कॉंग्रेस नौ जन्वरी 1915 में गांधी जी जब 1915 में आये तो अभी तुम बैठो अभी तुम देखो अभारत देश को देखो अभास के ब्रहमण क तो 1916 में एक जो चंपारन करके गांधी जी आए है अफरीका से बहुत सक्सेश्पूल हो कि उनके पार रही है गांधी जी के पीछे पढ़ते हैं कि गांधी जी हमारे बारे में जो बहुत बड़ा इसको किसानों के साथ मुंदा चल रहा है उसके बारे में पहुते तो जो बहुत बड़े कोई योगी आया है बहुत बड़े कोई ऐसे अदमिया है जो फूते जिसको जो इनका सब कुछ प्रॉब्लम हल कर देंगे तो वहां पर जो गांधी बाबा गांधी बाबा इनका नाम से बड़ा फेमस है कि या कोई बहुत चमसकारी बाबा आ गया है चमपार्ण में जो जो नील की खेती हो रहे थी उसको लेकर कि बहुत बहुत कर रहे हैं यह गलत कर रहे हैं और ब्रिटिश कोई चीज नहीं करना चाहिए अब गांधी जी ने बोला कि अगर आप लोग नहीं सुनेंगे मैं स्ट्राइक पर जाओंगा और मैं लोगों को बोलूगा कि यह सब भी स्ट्राइक पर जाए बड़ तो फिर जो लोकल एंबेस्टेशन की उसको सुनना पड़ा और जो वहां के जो प्लांटर्स थे जो प् गांधी जी जी जो बहुत गजब बात थी वह जो लोकल एशू को वह जो नेशनल एशू और इंटरनेशनल एशू बना देते थे उससे गांधी जी की अब जो पैट थी भारत में वह बढ़ने लगे थे इसके बाद वह जाते हैं आमधाबाद और खेडा यह जो बहुत गांधी जी पर गैसे पर पैसा नहीं दिया जा रहा है तो गांधी जी के सब्सक्राइब इसके जो मिल के वरकर होते हैं अब मिल के वरकर को लगता है कि अब हम लोगते होगी बट यहां पे जो गवर्मेंट रहती है वो यह बीट का मध्यसतर निकानने कोशिश करते कि अभी आप लोग काम करें हम आप लोग को बाद पैठा देंगे गांदी जी भी बोलते हैं चलो की बात हुई तो यहां से जो गवर्मेंट की दर गए थी और फिरोडने में वील वरकर होती है काम किया इसके बाद फिर खेडा में भी जो पिजन्स का प्रॉब्रम सा वहां पे भी गांदी जी ने काम किया और यहां पे कहींगे कि चरदा वाला भाई पटेल जो थे वो भी इनके साथ आने लग गये तो गांदी जी अब इसके साथ दीरे दीरे जो इंडियन की जो स्ट्रगल में था वो आने लग गये थे और गांदी जी ने जो सकते ग्राय का जो माल सकते ग्राय का वो अब लोगों को दिखाना चालो कर दिया था तो अब गांदी जी भी यहां प आपको कभी भी जाके आपको एक कर लिया जाता था सिर्फ इस बयाँ पर कि आपको रेवल्यूशन करने बाने हैं तो जब यहां पर पंजाब में अब यहां पर जब एक्शन होता है और इसी विए पंजाब में जब बहुत सारी गतिविद्या को देखते हूं वहां पर लोगों को पता नहीं था कि मार्शाल एक्ट लगा दिया गया है और लोगों तक इसकी यह बास पहला ही नहीं गई पंजाब में इसे बीच जो दो बड़े लीडर से सपासी और किछी उपिल दोनें को दिरिफतार कर लिया जाता है और वहां पर बैसागी का एक पर्व भी लोगों को पता नहीं था कि ऐसा कि मार्शाल भी लगा हुआ है उनकी जमीन पे उनके पंजाम में और लोग पर जलिया वाला बास करकी एक मैदान में जब वहां पर लोग एकत्रित होते हैं तो वहां पर जो वहां का गवर्नर रहता है और यहां पर जो एक यूनिट को दायर के दुए दुनों अलग रहते जो जो गवर्नर रहता है वह इनको आदेश देता है कि जाके उस जो वहां पर जो वहां पर जो चीज़ें खराफ है उसको देखती है और आर्मी कहीं न कहीं सिर्फ उसे बंदूप से बात करती है इसलिए जो लास्ट रिजॉट होता है वह होता है आर्मी का तो जो डायर था वो गया वो एक सक्रिय रास्ते से गया और वहां पर पूरी पूरी एक बटैनिन प्रेनाज कर दी तो यहां पर यह लोग अंधा दुन्स फाइरिंग करते हैं और बहुत सारे लोगों की जैस हो जाती है जिसको हम आज कर सांते हैं जले जिनका फास्ट करते हैं और गांधी जी बोलते है कि यह मेरे से एक हिमालियन बिलंडर हो गया मतलब इसनाई ने उसके खिलाफ एक कमिटी बैटती है, कमिटी में कुछ नहीं होता है, इनफेक्ट उलता ही हो जाता है कि उसके साथ बहुत साथ सिर्पती आ जाती है बिटेर में और बहुत सारा उसके लिए चंदा इकटा होता है, उसको छोड़ दिया जाता है, बट 1932 में जो गवर्नल रहता है, वो डॉयर, उसको 1932 में सरदार उधम सिंग, वो जाके इंग्लेंड में मारते हैं, तो इसे के साथ जो एक बहुत बड़ा जो इवेंट था, जो लोगों के दिल में बहुत बड़ा जो घाव कर दिया था, वो जलिया वाला बाग, वो 1929 के अप्रेल मही में में हो जाता है, और गांधी जी अब ये सोचते हैं कि अब कैसे जो हमारा सत्यागरा है, इसको आगे करेगा और लीड करेगा आने आगे आने वाले रिवालुशनरी इसको और रिवालुशनरी एक्टिविटीज को, तो दोस्तों अगर आपको आज का ये पार्ट पसंद आया है, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, प्लीज कमेंट करके बताएगर आपको कोई डाउट है रिगार्डिंग जो भी प्रकाश इस बारे में बता रहा है, कोई भी डाउट है, आप कमेंट करके अपना क्वेशन पूछ सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को जाते से लोगों को साथ शेयर करिए, ताकि 15 अगस्ताने के पहले, काफ इस बत्ड़े कर बाह 심न में जाते से लोगों को आप Mouse भी जैल को साथ, भी आसिंब को साथ में जूच को सीओ म में ए बत्ल मुछ्य औरे के वीडियों कूि zarव다음 को स度ो भी आव को साथ, बाब में लिग स Systems